नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि H नाम के जातक एवं M नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन, इन दोनों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो H नाम के जातक एवं M नाम के जातक के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि H नाम के जातक एवं M नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, इस नाम के दोनों लोगों की दुनिया एकदम भिन्न होती है। इस नाम के दोनों जातक अपने अपने जीवन को अपने अपने तरीके से जीने का प्रयास करते हैं एवं इस कारण से इन दोनों के बीच में जो अंतर होता है वह अंतर बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक व्यक्तिगत रूप से या व्यावसायिक रूप से अपने अपने जीवन के प्रति अपना अपना दृष्टिकोण एकदम भिन्न रखते हैं। मित्रों, H नाम के जातक अपने जीवन के प्रति बहुत ज़्यादा चिंताजनक होते हैं, लेकिन यदि M नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा मूडी होता है। इस नाम के लोगों को छोटी मोटी बातों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। मित्रों, इस नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा अभिमानी होता है एवं इनके अभिमानी स्वभाव के कारण H नाम के लोगों को इनसे बहुत ज़्यादा परेशानी, बहुत ज़्यादा समस्या होती है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों को सहनशील बहुत ज़्यादा बनना होगा।
एवं अपने आपसी समझ को बहुत ज़्यादा मजबूत करना होगा। मित्रों, H नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा कोमल होता है। इस नाम के लोगों की भावनाएं बहुत ज़्यादा सभ्य होती है एवं इन लोगों का आचरण बहुत ज़्यादा सभ्य होता है। मित्रों, इस नाम के जातक अपने जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करते हैं। वैसे इस नाम के जातक थोड़े बहुत चुलबुले स्वभाव के होते हैं। मित्रों, H नाम के जातक एवं M नाम के जातक, इस नाम के लोगों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम।